नमस्कार दोस्तों, आपका Tonex Tree चैनल पर स्वागत है। आप जानते ही होंगे कि पाकिस्तान को FATF के ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया गया है। आज हम इसी बारे में जानेंगे कि इसका भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा और पाकिस्तान को इससे कितना फायदा होगा। चलिए शुरू करते हैं। दरअसल बात यह है कि पाकिस्तान को FATF के ग्रे से बाहर कर दिया गया है। कहा यह जा रहा है कि यह अमेरिका के समर्थन से हुआ है। FATF के गले लिस्ट में जाने से क्या नुकसान या फायदा होता है, यह इस बात की पड़ताल करते हैं। Fatf gery list का मतलब होता है कि वह देश आतंकवाद के फंडिंग में इन्वॉल्व है। यह अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो कि दुनिया भर में सभी देशों में जहां भी मनी लॉन्ड्रिंग होती है वहां सरकारों पर दबाव बनाकर मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवाद के लिए जो पैसा दिया जाता है उसको रोकने का काम करती है। पिछले चार साल से FATF के किले में पाकिस्तान है। FATF का मुख्यालय France के पेरिस में है तथा इसमें विकसित देश के साथ साथ भारत भी एक सदस्य है। FATF क्रिकेट में जाने से उस देश के विकास में बाधा पहुंचती है, वहां पर विदेशी निवेश कम जाता है तथा वादे अंतर्राष्ट्रीय बाजार से पैसा बॉन्ड के रूप में नहीं उठा पाता है। जब तक IMRAN KHAN पाकिस्तान के प्रधानमंत्री थे तब तक लगातार पाकिस्तान FATF के गिफ्ट में रहा। जब सरकार बदली तो अमेरिका के पाकिस्तान से संबंध अच्छे हो गए। इसके परिणाम स्वरूप अमेरिका ने ही पाकिस्तान को 30 अप्रैल से बाहर निकलने में मदद की। भारत पर इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। पाकिस्तान को अंतर्राष्ट्रीय बाजार से लोन और बोल आसानी से जारी कर पैसे मिलेंगे और यह आप सबको पता है कि पाकिस्तान हमेशा से आतंकवाद को प्रश्रय देता रहा है। यह रुकेगा भी नहीं। इससे भारत को सचेत रहने की जरूरत है। आप ऐसे ही न्यूज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करें ताकि यह जानकारी सभी तक पहुंच सके। धन्यवाद।